ये त्यार और जंग दुनों के लिए है मिलंग की तलाश में नर फिटलर क्रैब ने एक बहुत ही विशाल और असाधारन पंचा विक्सित कर लिया है जिसका वजन इस केकड़े के शरीर के वजन से आधा होता है फिटलर क्रैब का छोटा पंचा उसके बड़े पंचे पर कुछ इस तरह से चलता है मानों वो एक वाइलिंग बजा रहा हो और इसी वज़े से इसे ये नाम मिला है ये पंचा मादाओं के बीच काफी लूप प्रिया है पर इसकी वज़े से ये दिक्तों में भी बढ़ सकता है मादाओं अपने इकल साइस पंचों से बड़ी कुशरता से रेद में छानबीन कर पाती है जबकि नर के पास खाना खोजनी का एक मूटा पंचा ही होता है ऐसे में नर को दुगना वक्त लग जाता है इनकी ये टंठलदार आंखें इस सपार्ट दुनिया को देखने के लिए खास तोर पर बनी है इनसे इस नर ने मौइना किया है और उसे एक मादा नजर आ गई है ये अपने बिल से बहारा गया है और इसने बेजैनी से बड़ा पंचा लहराना शुरू कर दिया है ये दिखाने के लिए कि बाकी नर उतने असरदार नहीं है जितना की ये है लेकिन इस रेतीले दाइरे में इतने सारे नर हैं कि कभी कभी ये दिखावा बहुत आक्रामक बन जाता है और ऐसे में अक्सर लडाईयां हो जाती है नर ने भले ही अपनी दागत दिखाई है पर इस मादा को इसमें कोई दिल्चस्पी नहीं है यहां हजारों दूसरे नर उसका ध्यान खींचने के लिए लहरा रहे हैं इसके पास काफी विकल्ब है